स्वागत है आप सभी का disha classes online YouTube channel पर। आज हम देखेंगे फिजिक्स के imp क्वेश्चंस का पार्ट टू। इससे पहले पहला वाला पार्ट मैं बना चुका हूं, उसको ज़रूर देखें। imp क्वेश्चन की सीरीज है, साथ साथ इसमें solution भी मिलेगा आपको, इसलिए इसको ज़रूर देखें। आज हम लगभग अध्याय दो और अध्याय तीन के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर करेंगे। ओके, तो कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको आने आने वाले हैं, इसमें साथ साथ नोट्स भी मैं बताऊंगा, तो आप अगर आपको समझ में नहीं आता है तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या पोस्ट करके पूरा देख भी सकते हैं। ओके, तो सबसे पहला जो क्वेश्चन हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बनता है, सबसे पहला जो क्वेश्चन है कि विभवांतर और विभव से रिलेट करके पूछेगा, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन हमारे पास यहाँ पर बनता है कि किसी भी बिंदु आवेश के कारण, ये जो हमारा क्वेश्चन है, किसी भी बिंदु आवेश के कारण आर दूरी पर स्थित किसी बिंदु पर विभव का व्यंजक ज्ञात कीजिए। जैसा कि आपको पता है विभव का जो व्यंजक आता है वन बटे four pi E naught, four pi E naught Q बटे आर इस आर, ये वाला हमारे पास विभव का व्यंजक होता है। तो इस व्यंजक को आपको निकालना है। ओके, किसी भी बिंदु आवेश के कारण आर दूरी पर स्थित किसी बिंदु पर, ये बिंदु आवेश है जिसके कारण आर दूरी पर स्थित हमारे पास पी पर एक व्यंजक ज्ञात करना है। ओके, पहला क्वेश्चन हमारे पास ये हो गया, ठीक है। आगे चलते हैं, इसका ये solution आपके सामने पूरा दे रखा है, आप एज it is इसको देख सकते हैं। ओके, इसके बाद अपन सेकंड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इससे एक न्यूमेरिकल भी पूछेगा तो आप आराम से देख सकते हैं। ओके, इस तरीके का न्यूमेरिकल पूछ सकता है तो आप इस न्यूमेरिकल को भी जरूर करें। ओके, क्योंकि इस बार तीन नंबर और चार नंबर के क्वेश्चन पूछने वाले हैं तो उनमें से इस तरीके के बैठ सकते हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे पास आता है यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है कि विद्युत द्विध्रुव में अक्षीय स्थिति और निरक्षीय स्थिति इसमें भी पूछेगा। निरक्षीय स्थिति में विभव का मान शून्य होता है और अक्षीय स्थिति में आपको इसके सामने बता रखा है। पहले हमने जैसा ई वाले में अक्षीय स्थिति पढ़ा था वो का वही यहाँ पर है। तो विद्युत द्विध्रुव के कारण अक्षीय स्थिति का व्यंजक जो आपको बताना है। ओके, और इसके जस्ट नीचे अगर अपन देखेंगे तो इसके बाद निरक्षीय स्थिति का भी आएगा। ओके, ये वाला हमारे पास क्वेश्चन आ चुका है कि किसी भी विद्युत द्विध्रुव की निरक्षीय स्थिति में विभव का व्यंजक ज्ञात कीजिए। तो तीन क्वेश्चन हो चुके हैं हमारे पास, एक विभव का व्यंजक चाहिए था, दूसरा अक्षीय स्थिति में चाहिए, तीसरा निरक्षीय स्थिति में चाहिए। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, और भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आने वाले हैं। ये हमारे पास निरक्षीय स्थिति का आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा, निरक्षीय स्थिति में जीरो होता है। और ये कुछ ऑब्जेक्टिव है, विभव प्रवणता पूछ लेता है आपसे, तो विभव प्रवणता का ऐसा ही मात्रक है वी बटे आर, मतलब ये एक अगर वोल्ट बटे मीटर हमारे पास इसका ऐसे मात्रक आ जाएगा। और भी चीज़ें आपको इसमें बेसिक देख लेनी है। ओके, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। आवेशों के निकाय की स्थिति ऊर्जा का व्यंजक ज्ञात कीजिए। आवेशों का निकाय मतलब अगर बोला जाए तो एक विद्युत द्विध्रुव की तरीके से कार्य कर रहा है, या दो आवेश हमारे पास Q1 Q2 है, तो उसकी स्थितिज ऊर्जा का व्यंजक क्या होता है। तो स्थितिज ऊर्जा का व्यंजक आपके सामने ये निकाल रखा है पूरा। ओके, तो U का जो सूत्र होता है वो होता है वन बटे four pi naught Q one Q two बटे आर। ओके, जो हमारे पास बल का जो सूत्र होता था उसमें केवल बटे में आर स्क्वायर आता था, जबकि यहाँ पर केवल आर आएगा। ओके, तो ये हमारे पास स्थितिज ऊर्जा का व्यंजक है, ठीक है। चलिए आगे अपन बढ़ते हैं और जो क्वेश्चन हमारे पास आने वाले हैं, एक क्वेश्चन यहाँ से इंपॉर्टेंट बन जाता है, ये चालक की विद्युत धारिता को समझाना है और इसका एसआई मात्रक और विमी सूत्र लिखना है। साथ ही साथ इसमें यह भी बताना है आपको कि ये किस पर निर्भर करती है विद्युत धारिता, सी जो हम जानते हैं, ठीक है। तो इसका पूरा इस तरीके से solution दे रहेगा, सी बराबर हमारे पास उत्तर हो जाएगा क्यू बटे वी।
ओके, चलिए, और इसको प्रभावित करने वाले कारक भी इसमें साथ में ही दिए, तो ये चार नंबर का क्वेश्चन बन जाता है आपके लिए। ओके, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। ठीक है, ये हमारे पास कारक हो गए। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किसी भी गोलीय चालक की विद्युत धारिता का व्यंजक ज्ञात कीजिए। गोलीय चालक में विद्युत धारिता का व्यंजक बहुत ही ज़्यादा आसान क्वेश्चन है और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, तो विद्युत धारिता का जो व्यंजक है वो आप अगर इस तरीके से इसको कैलकुलेट करते हैं, ये आपके सामने चित्र दे रखा है, एक गोला ले लेना, उसके केंद्र पर आपको एक आवेश रख देना और उससे जो विद्युत क्षेत्र निकलता है कुछ इस प्रकार से निकलता है बाहर की ओर। ओके, ये यहाँ पर पूरा चित्र बना रखा है आपके सामने। और इसका जो व्यंजक निकालना बड़ा आसान सा, सी बराबर होता है, सी बराबर होता है क्यू बटे वी, और क्यू की जगह अपने, सी की जगह अपने को, सॉरी we की जगह अपने को वैल्यू रख देनी, जो अपने शुरू में फार्मूला हमने देखा था वो वाली वैल्यू रखेंगे और कैलकुलेट करेंगे अगर आप, तो यहाँ पर क्यू से क्यू कट जाएगा और ये जो नीचे वाली जो चीज़ रही है ये आपकी आ जाएगी ऊपर, तो हमारे पास आ जाएगा सी का जो वैल्यू आ जाएगा four pi E naught R, four pi E naught R बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट व्यंजक है, ये गोलीय चालक की विद्युत धारिता का व्यंजक है, सी बराबर फोर पाई ई नोट are. और फोर पाई ई नोट are से अर्थ है कि उसकी त्रिज्या का फोर पाई ई नोट गुना होता है। त्रिज्या, त्रिज्या जो दे रखी है आपके सामने, इसका फोर पाई ई नोट गुना होता है एसआई पद्धति में। सीजीएस पद्धति में इसका मान वन होता है, आपको पता है, तो ये वन अगर आ जाएगा यहाँ पर तो उसका बराबर हो जाएगा सी बराबर आर. तो आपको दोनों ही चीज़ें याद रखनी है। ओके, तो ये मैंने नीचे लिख रखा है कि भैया एसआई पद्धति में गोली चालक की विद्युत धारिता त्रिज्या की चार पाई ई नोट गुनी होती है और सीजीएस पद्धति में उसकी धारिता जो है उसकी त्रिज्या के बराबर होती है। ऑब्जेक्टिव बन जाता है यहाँ से एक। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं अपन। संधारित्र बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। संधारित्र किसे कहते हैं और संधारित्र का सिद्धांत आपको बताना है। ओके, और इसको प्रभावित करने वाले कारक, आप आराम से इसको उत्तर देख सकते हैं, आपने किया ही होगा, अगर आपको आता हो तो बढ़िया बात है, नहीं आता हो तो आप solution देख सकते हैं। ओके, मैं इस तरीके से इसलिए बता रहा हूं ताकि आपको solution भी पता चले और कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो भी आपको यहाँ से मिल जाए। ओके, संधारित्रों का संयोजन श्रेणी क्रम और समांतर क्रम संयोजन से रिलेट करके एक ऑब्जेक्टिव पूछ सकता है, तो इसलिए आप इसका फार्मूला जरूर देख लीजिएगा। ओके, नेक्स्ट हमारे पास आता है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसी आवेशित संधारित्र की स्थितिज ऊर्जा, एक ऊपर स्थितिज ऊर्जा पड़ा लेकिन यहाँ पर एक संधारित्र की स्थितिज ऊर्जा का व्यंजक आपको निकालना है, संधारित्र की स्थितिज ऊर्जा का व्यंजक आपको यहाँ पर बताना है। ओके, तो संधारित्र की स्थितिज ऊर्जा का व्यंजक कुछ इस प्रकार से निकाला गया है और ये आ जाएगा एक बटे दो क्यू स्क्वायर बटे सी, ये संधारित्र की स्थितिज ऊर्जा का व्यंजक है। ओके, जो धारिता और आवेश दोनों पर डिपेंड करता है। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन इस चैप्टर का, वांडीग्राफ जनित्र। वांडीग्राफ जनित्र के बारे में पूरा पूछने वाला है, चार नंबर का क्वेश्चन बन जाएगा अगर पांच नंबर का हट गया है तो। और वांडीग्राफ जनित्र को आपको पूरा समझाना है, बताना है सिद्धांत सहित। उपयोग, अब देखिए इसमें सिद्धांत पूछा है, उपयोग पूछा है, दोष पूछा है, चित्र बनाना है, लेकिन आपको यहाँ पर कोई भी दो चीजें पूछ लेगा, सिद्धांत या चित्र पूछ लेगा या सिद्धांत उपयोग पूछ लेगा, कोई भी चीज पूछ सकता है। तो आपको पूरा यहाँ पर solution है आपके सामने, जो भी आप पूरा कर सकते हैं। ओके, तो वांडीग्राफ जनित्र जो हमारे पास बहुत ज्यादा आवेश उत्पन्न करने के लिए इस प्रकार से कुछ चित्र बनाना है आपको।
और पूरा मैं समझा चुका हूँ। अगर आपको ये सब क्वेश्चन के solution तो मैं आपके सामने बता रहा हूँ ये, लेकिन अगर पूरा समझना है तो आप 12th physics का 12th physics playlist में जाकर ज़रूर इसके वीडियो देख सकते हैं, वहाँ पर साफ लिख रखा है। ओके, 12th physics का प्लेलिस्ट ज़रूर देखिए। ओके, चलिए, तो ये हमारा चैप्टर जो था सेकेंड, इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूरे खत्म हो चुके हैं, उपयोग और इसके दोष भी हैं। अब अपने पास तीसरा वाला चैप्टर जो कि इंपॉर्टेंट है, तीसरे वाले चैप्टर लगभग पहले और दूसरे अध्याय दोनों का मिलकर अगर उसमें बोला जाए तो वो इकाई एक में आता है। ये इकाई दो जो है हमारा पूरा केवल ये एक चैप्टर है, धारा विद्युत। ओके, इसको हम अच्छे से पढ़ने वाले हैं। तो धारा विद्युत का जो पहला ये कुछ ऑब्जेक्टिव है, धारा क्या एसआई मात्रक क्या है, धारा क्या है, सदिश राशि है, एक अदिश राशि है, एक प्रदिश राशि है, सब यहाँ पर पूरा कर रखा है। एम्पियर को समझाना है, सब पूरा कर रखा है। यहाँ पर सबसे पहला जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है, विद्युत धारा, विद्युत धारा और अफवाह वेग में आपको संबंध बताना है। आपको एज it is इस प्रकार से चित्र बना देना है और पूरा मैंने समझा रखा है, केवल आप यहाँ पर प्रश्न पहला बन जाता है इंपॉर्टेंट कि विद्युत धारा और अफवाह वेग में संबंध बताइए। ओके, अगर आप संबंध निकालते हैं तो आपके पास कुछ इस प्रकार से संबंध आता है, आई बराबर N E A V D. Okay, ये हमारे पास वी डी जो है ये वी बड़ा है और डी इसका छोटा है। ओके, अफवाह वेग है। अगर आपसे <clears throat> धारा घनत्व में इसका संबंध पूछ ले, धारा घनत्व में इसका संबंध पूछ ले तो उसके बटे में क्षेत्रफल जरूर आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पर हमारे पास संबंध इस प्रकार से कुछ एन ई वी डी आ जाएगा, ये क्षेत्रफल हट जाएगा, क्षेत्रफल से क्षेत्रफल कट जाएगा। ओके, तो ये आपके पास धारा घनत्व का जो है संबंध बन गया किसके साथ, अफवाह वेग के साथ। ओके, चलिए पहला वाला क्वेश्चन इसका ये हो चुका है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। ओम का नियम आप टेंथ से पढ़ते आ रहे हैं, ओम का नियम लिखिए तथा इसकी सीमाएं लिखिए, पूछ सकता है बिल्कुल ट्वेल्थ में भी, तो आप आराम से इसको भी करिएगा। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। प्रतिरोध किसे कहते हैं, इसका ऐसे मात्रक लिखिए। तो प्रतिरोध अपन आराम से बना सकते हैं। प्रतिरोध जो आप जानते होंगे बेसिक तरीका, और ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। और ये निर्भर किस किस पर पड़ता है, तो चालक की लंबाई पर, अनुप्रस्थ काट पर और ताप पर निर्भर करता है। ओके, नेक्स्ट प्रतिरोध या विशिष्ट प्रतिरोधकता, तो इसमें अंतर पूछा गया था पिछले साल ये वाला क्वेश्चन, प्रतिरोध और विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता में अंतर, या प्रतिरोध और विशिष्ट प्रतिरोध भी बोलते हैं इसको, इनमें अंतर बताना है। ओके, ये पूरा आपके सामने अंतर लिख रखा है, तो आपको ढूंढ लेना है या इसको देखकर एज it is लिख सकते हैं आप। तीन अंतर आपके सामने बताए गए हैं। ओके, चलिए चार दे रखे हैं टोटल। ओके, आगे बढ़ते हैं अपन। हमारे पास जो क्वेश्चन आ रहा है यहाँ पर देखिए एक फार्मूला आ रहा है, श्रेणी क्रम संयोजन और समांतर क्रम संयोजन किसका, प्रतिरोधों का। इनसे रिलेट करके एक पक्का न्यूमेरिकल पूछेगा। तो समांतर क्रम संयोजन में आप जानते हैं श्रेणी क्रम संयोजन में कि प्रतिरोध सीधे जुड़ते हैं आर वन धन आर टू धन आर थ्री जो आपके सामने लिख रखा है, और समांतर क्रम संयोजन में कुछ इस प्रकार से जुड़ते हैं, आपके सामने ये दे रखा है। समांतर क्रम में उल्टे जुड़ते हैं और श्रेणी क्रम में सीधे जुड़ते हैं प्रतिरोध में।
संधारित्र में अलग तरीके से जुड़ते हैं, ऊपर आपने देखा ही होगा। ओके, तो श्रेणी क्रम संयोजन या प्रतिरोधों का और समांतर क्रम संयोजन, ये दोनों सूत्र आपको याद करने हैं और इन दोनों सूत्रों से रिलेट करके एक न्यूमेरिकल में नीचे बताने वाला हूँ। ओके, तो ये न्यूमेरिकल हमारे सामने कुछ इस प्रकार से आएगा। पूरा मैंने सिद्ध भी करा रखा कि कैसे लिए व्यंजक ये उत्पन्न हुए। ओके, व्यंजक नहीं पूछेगा, लेकिन इस तरीके का क्वेश्चन पूछ सकता है कि हमारे पास सिक्स ओम, थ्री, सिक्स और एट ओम के प्रतिरोध श्रेणी क्रम में जोड़ा जाए और समांतर क्रम में जोड़ा जाए तो तुल्य प्रतिरोध। श्रेणी क्रम में तो बड़ा आसान है, इन तीनों को जोड़ दीजिए, छः और तीन नौ और आठ सत्रह आ जाएगा। ओके, और जैसे कि आपके सामने यह आ रहा है, और समांतर क्रम में थोड़ा ध्यान देना है आपको, कुछ इस प्रकार से जोड़ना पड़ेगा। किस प्रकार से जोड़ना पड़ेगा आपको, देखिए थोड़ा सा वो आ, थोड़ा नीचे आ गए अपन। ओके, आ, थोड़ा ज़्यादा नीचे आ गए थे। ओके, समांतर क्रम संयोजन का जो प्रतिरोध है ये इस प्रकार से कुछ जोड़ा गया है, यहाँ पर मैं आपको पूरा बता देता हूँ, ये हमारे पास आ चुका है। ओके, तो ये इस प्रकार से पूछेगा आपसे, तो आपको इस प्रकार से बटा करके जोड़ना है और फिर लास्ट में जाकर उसको वापस क्या कर देना है, आपको उल्टा कर देना है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं अपन। ये कुछ ऑब्जेक्ट न्यूमेरिकल हैं, इस प्रकार से पूछे जाएंगे, तो आप चाहो तो इसको कर सकते हो, एज it is देख सकते हो। न्यूमेरिकल कोई भी पूछ सकता है, तो मैं इंपॉर्टेंट नहीं बता रहा हूँ, लेकिन उनमें से आपको एक न्यूमेरिकल जरूर पूछेगा, ये बता देता हूँ। कार्बन वर्ण कोड प्रतिरोध का बड़ा क्वेश्चन तो नहीं पूछेगा, लेकिन कार्बन वर्ण प्रतिरोध जो होता होता है, जो कार्बन प्रतिरोध होता है उसका वर्ण कोड जो है उसको अगर अपने को याद कर कर फिर यहाँ से एक, एक क्वेश्चन बन सकता है तीन नंबर का, जो आपके सामने मैं नीचे बता देता हूँ। ओके, ये हमारे पास कार्बन वर्ण प्रतिरोध का मान से इस तरीके से प्रश्न आ सकता है, तो उसके लिए आपको वो टेबल पता होनी चाहिए। ओके, ये बैंड हमारे पास दिया है, तो किस प्रकार से प्रतिरोध इसका आएगा। ओके, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। आगे किरचॉफ के दो नियम होते हैं, ठीक है, एक संधि का नियम है और एक लूप का नियम, लेकिन वो नहीं पूछेगा, उसका उपयोग जो है ये वाला क्वेश्चन जो है व्हीटस्टोन सेतु का पूछ सकता है। तो प्रश्न नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बनता है, व्हीटस्टोन सेतु को सिद्धांत सहित समझाइए। ओके, तो ये और आपको करना है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, व्हीटस्टोन सेतु हो चुका है, उसको अच्छे तरीके से करना है, व्हीटस्टोन सेतु जरूर पूछेगा। नेक्स्ट आपको विद्युत वाहक बल और विभवांतर में अंतर बताइए, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, विद्युत वाहक बल और विभवांतर में अंतर। विद्युत वाहक बल जरूर है, लेकिन इसका ऐसा ही मात्रक वोल्ट होता है और ये विभवांतर के तरीके से ही कार्य करता है, बस इसका आपको व्यंजक बताना है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। सेल का आंतरिक प्रतिरोध किसे कहते हैं, किन कारकों पर निर्भर करता है, ये तो शायद पूछेगा, लेकिन इसमें एक इंपॉर्टेंट है इसका व्यंजक निकालना। ये वाला जो है किसी सेल का आंतरिक प्रतिरोध के लिए व्यंजक व्युत्पन्न कीजिए या व्यंजक स्थापित कीजिए, ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका solution आपके सामने ये दे रखा है, मैंने पूरा समझा रखा है, वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं। बाकी आप इसका आंसर यहाँ पर देख सकते हैं, इस प्रकार से पूरा इसका आंसर आएगा। ओके, ये हमारे पास आंतरिक प्रतिरोध का व्यंजक है। नेक्स्ट, विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक और इससे कुछ ऑब्जेक्टिव इस तरीके से पूछ सकते हैं, ऑब्जेक्टिव आप देख सकते हैं। ओके, इसके बाद विभवमापी और इसके उपयोग और इस तरीके से विभवमापी और वोल्टमीटर में अंतर दे रखा है, तो ये भी आप देख सकते हैं। ओके, ये इसके खास खास जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे सेकंड वाले चैप्टर के हो चुके हैं। इसके अगले वाले वीडियो में मैं आपको इकाई तीन में कुछ चीज़ें हट चुकी है और कुछ चीज़ें रही हैं तो उनके बारे में पूरा डिटेल बताने वाला हूँ। कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं और अगर आपने पूरा देखा हो तो thank you ज़रूर लिखें। Okay, thank you.